ICAR में असिस्टेंट की भर्ती आ चुकी है और आप इसका आवेदन कर पाएंगे आज यानी कि सात मई से। आप देखेंगे तो ये जो नोटिफिकेशन है ये सात मई को ही जारी हुआ है और इसका आवेदन एक जून 2022 तक होगा। यहाँ पर एक जून 2022 तक आप इसमें फ़ीस का पेमेंट भी कर सकते हैं। इसमें दो दिन करेक्शन भी होगा पाँच जून से लेकर के सात जून तक। यहाँ पर जो सी बी टी वन होगा ये जून 2022 में हो सकता है, यानी कि जून के अंतिम सप्ताह में आपको इसका परीक्षा होता हुआ दिखाई देगा। ये ग्रेजुएशन बेस्ड भर्ती है और इसके नोटिफिकेशन के मुताबिक आपको इसका आवेदन करने के लिए कम से कम ग्रेजुएट होना चाहिए। यहाँ पर आपकी उम्र चाहिए कम से कम 20 साल, अधिकतम 45 साल हो सकती है। यहाँ पर जो आपको एप्लीकेशन फ़ीस देना होगा ये ओबीसी, यूआर और ईडब्ल्यूएस को बारह सौ रुपये देना होगा। महिलाएं, एससी, एसटी और जो पर्सन डिसेबल है उनको पाँच सौ रुपये देना है। इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि आप अपने मोबाइल से अपना आवेदन कैसे कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो जो आपको एग्जामिनेशन सेंटर मिलेगा लगभग हर एक स्टेट में मिलेगा, जैसे कि बिहार में पटना, पूर्णिया, मुजफ्फरपुर, ये सारे आपके सेंटर होंगे। तो इस तरह ढेर सारे सेंटर बनाए गए हैं। तो आवेदन करने से पहले वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लें, वहाँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। नोटिफिकेशन के बाद वहीं पर आपको ऑनलाइन करने का लिंक भी मिलेगा, जहां पर क्लिक करने के बाद आप इस तरह के पेज पे आ जाएंगे। अगर आप मोबाइल यूजर हैं तो क्रोम ब्राउज़र का यूज करें और दाएं तरफ ऊपर थ्री डॉट पे क्लिक करके डेस्कटॉप व्यू जरूर कर लें। यहाँ पर आपको थोड़ी बहुत कंडीशनों के बारे में बताया गया है, डेट बताया गया है, निर्देश बताया गया है। ये सब पढ़ने के बाद आपको नीचे जाना होगा और बिल्कुल नीचे जा कर के यहाँ पर I agree के सामने चेक बॉक्स पे ट्रिक करना है, प्रोसीड टू रजिस्टर कर देना होगा। जो लोग पहले से रजिस्टर हैं उनको यहाँ पर नीचे वाले पे क्लिक करना होता है। देखिए ये एक वेबसाइट हाई डेफिनेशन पे बनाई गई है, तो हो सकता है कि आपके मोबाइल पे काम ना करें। यहाँ पर सबसे पहले आपको बताना है कि आप किस पद का आवेदन कर रहे हैं, तो यहाँ पर केवल एक ही ऑप्शन मिलेगा असिस्टेंट वाला। यहाँ पर आपको अपना नाम देना है, कैंडिडेट का नाम। इसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर, मोबाइल नंबर को दोबारा इंटर करना होगा ताकि कोई गलती ना हो। ईमेल आईडी और यहाँ पर ईमेल आईडी को दोबारा इंटर करना है। अगर आपके पास एक से अधिक मोबाइल नंबर है तो यहाँ पर दे सकते हैं। एक से अधिक ईमेल आईडी अगर है तो आप उसको भी यहाँ दे सकते हैं, अन्यथा ये ज़रूरी नहीं है। ये कैप्चा कोड यहाँ पर इंटर करना होगा और सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद आपको एक एप्लीकेशन सीक्वेंस नंबर मिल जाएगा। अगर आप चेक करेंगे तो आपके मोबाइल और ईमेल पर यही चीज़ आपको मैसेज की जा चुकी है। अब आपको सिंपली ऊपर दाएं तरफ लॉगआउट पे क्लिक करना है, ये लॉगआउट हो जाएगा। यहाँ पर अब आपको यूज़र आईडी देनी है और पासवर्ड। आप अपना मोबाइल नंबर चेक करिए, वहाँ पर ये दोनों चीज़ आपको मिल जाएगी। इसके बाद ये वाला कैप्चा यहाँ पर इंटर करना है और सीधे लॉगिन कर देना होगा। उसके बाद आपका फार्म कुछ इस तरह दिखने लगेगा। अब आपको यहाँ पर क्लिक करना है अपना फार्म कंप्लीट करने के लिए। एक नया पेज खुलेगा। एक नया पेज आ चुका है। यहाँ पर आपको अपना पर्सनल डिटेल, क्वालिफिकेशन डिटेल और डिक्लेरेशन भरना होगा। सबसे पहले हम योग्यता वाले पर देखते हैं, तो यहाँ पर आपको जेंडर बताना है।
यहाँ पर आपको कैटेगरी भरनी है। उसके बाद आपकी नेशनलिटी क्या है ये आपको सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पर आप नीचे देखेंगे तो आपको परीक्षाओं का विकल्प चुनना है, पांच विकल्प आपको चुनना होगा। नीचे जाने पर मेन एग्जामिनेशन के लिए आप कहाँ परीक्षा देना चाहते हैं उसको यहाँ चुनना है और यहाँ पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ फिल करनी होगी। यहाँ पर कहा गया है क्या आप डिसेबल पर्सन हैं, अगर आप हैं तो यस कर सकते हैं। यहाँ पर पूछा गया है कि आप आई सी ए आर में एम्प्लाई हैं, अगर आप हैं तो आप यस कर सकते हैं। इसके बाद सेव एंड नेक्स्ट वाले पे क्लिक करना होगा। आपका डाटा सेव होने के बाद यहाँ आपको अपने पिता का नाम बताना होगा, यहाँ पर माता का नाम। यहाँ पर आपको एक गवर्नमेंट आईडी देनी है। गवर्नमेंट आईडी में आप PAN, DL, voter, passport, ration, passbook कुछ भी दे सकते हैं। यहाँ पर जो भी आप आईडी देंगे उसका नंबर यहाँ पे लिखना ज़रूरी होगा। नीचे जाने के बाद यहाँ पर आपको अपना पूरा पता भरना होगा और अगर आपका परमानेंट पता ही करस्पॉन्डिंग वाला है, मतलब आप अस्थायी पता और वर्तमान पता आपका समान है, तो आपको यहाँ पर यस कर देना है। यहाँ वाला पता ऑटोमेटिक यहाँ फिल कर लिया जाएगा और आपको सेव एंड नेक्स्ट वाले पे क्लिक करना होगा। अब बारी है आपकी योग्यता वाले सेक्शन की। यहाँ पर आपको दसवीं का डिटेल भरना होगा, जैसे कि सर्टिफिकेट नंबर, अपने बोर्ड का नाम, इंस्टीट्यूट का नाम, आपने दसवीं कब पास किया है, कितना परसेंटेज है। अगर वहाँ पे ग्रेड वाला सिस्टम है तो आप इसे भरेंगे। नीचे आपको बारहवीं वाला डिटेल भरना होगा, सेम उसी तरह बोर्ड का नाम, संस्था का नाम, पास होने का वर्ष और कितना परसेंटेज मिला है। इसके अलावा जो आपका डिप्लोमा है तो आप डिप्लोमा को भर सकते हैं, लेकिन सबसे ज़रूरी है यह है डिग्री वाला सेक्शन। यहाँ पर डिग्री वाले में आपको भरना होगा बीए या फिर जो भी आपका है उसको यहाँ पे आप लिख सकते हैं। यहाँ पे केवल आपको बैचलर डिग्री पे ही सिलेक्ट करना होगा। यहाँ पर इंस्टीट्यूट का नाम, यहाँ पर पासिंग ईयर, यहाँ पर परसेंटेज आपको भरना होगा। इसके अलावा अगर आपकी कोई शैक्षिक योग्यता है तो उसको आप यहाँ भर सकते हैं, अगर नहीं है तो आप इसे छोड़ने के बाद सेव एंड नेक्स्ट ज़रूर कर दें। अब आपके कैटेगरी के मुताबिक आपकी फ़ीस यहाँ पे दिखने लगेगी, लेकिन ये जो फार्म है एक डेमो के तौर पे हम आपको दिखा रहे हैं। यहाँ पर आपको फ़ीस जमा करने से पहले ये सारे डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं। यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना पासपोर्ट वाला फ़ोटो अपलोड करना है, जो कि तीन सप्ताह से पुराना नहीं होना चाहिए। फ़ोटो क्लियर होना चाहिए, चश्मा नहीं होना चाहिए, सामने से लिया होना चाहिए। यहाँ पर आपको अपना सिग्नेचर अपलोड करना है। यहाँ पर जो आपने गवर्नमेंट आईडी दिया है, जैसे कि पैन कार्ड, राशन कार्ड, उसको यहाँ पर अपलोड करना होगा। यहाँ पर आपको डिग्री वाले का अंतिम वर्ष का प्रमाण पत्र या फिर डिग्री प्रमाण पत्र अपलोड करना होगा। और यहाँ पर अगर आप कोई कैटेगरी भरते हैं जैसे कि A C, S T, O B C, तब आपको यहाँ पर उसे अपलोड करना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए हमने सारे डॉक्यूमेंट अपलोड कर लिए हैं। यहाँ पर इस कैप्चा कोड को एंटर करना है, I agree के सामने ट्रिक करना है और प्रीव्यू करना है। प्रीव्यू करने से जो आपका फार्म है ये आपको दिख जाएगा। आप इसको नीचे स्क्रॉल करके देख सकते हैं। अगर कहीं पर कोई गलती है तो आप उसे अब भी चेंज कर पाएंगे। अगर आपका फार्म पूरी तरह से सही है तो आपको सबमिट वाले पे क्लिक करना होगा और सबमिट करने के बाद आपको एक ओके का मैसेज आएगा।
ओके होने के बाद यहाँ पर इस तरह प्राइवेसी नोटिस का एक मैसेज आता है और आपको यहाँ पर एग्री करना होगा। अब आप सीधे पेमेंट वाले पेज पे भेज दिए जाएंगे और आपको आपका जो भी पेमेंट है उसे करने के बाद फार्म ऑटोमेटिक कंप्लीट कर दिया जाएगा। तो ये है इसका पूरा प्रोसेस। इस तरह आप अपना पूरा फार्म कर पाएंगे। फार्म भरने में अगर कहीं पर वेबसाइट क्रैश होती है या फिर आपका फार्म कैंसिल हो जाता है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप नीचे जाइए और यहाँ पर चेक बॉक्स पर क्लिक करके ऑलरेडी रजिस्टर्ड वाले पे क्लिक करेंगे और आपका जो भी डिटेल होगा उसके मुताबिक इसे फिर से शुरू कर सकते हैं। अगर आपको आवेदन करने में कहीं पर कोई दिक्कत आती है तो कमेंट करके बता सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you.